नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. तो आज हमारी आपकी मुलाकात कलकत्ता में। आज कलकत्ता हम आप मिलेंगे। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। कार्यालय का नंबर आपके समक्ष। आज कलकत्ता में पूरे शाम रात तक और कल दोपहर तक रहेंगे हम, 9 तारीख की जो है 10 तारीख की दोपहर तक। 11-12 राउरकेला, 13-14 रायपुर, 15-16 नागपुर, 17-18 लखनऊ। तो ये डिटेल्स आपको पता ही है, वैसे काफ़ी समय से आप लोग बुकिंग करा भी रहे हैं, लेकिन कुछ लोग कैंसिल वैंसिल किए हैं तो थोड़ा बहुत और उसमें नई भर्तियां हो सकती हैं। आज हम आपको जो ज्योतिष की जानकारी प्रेषित करेंगे वह अमावस और पूर्णिमा से संबंधित बड़ी रोचक जानकारी है। अमावस और पूर्णिमा 15-15 दिन में पड़ने वाली ये दोनों तिथियां, अमावस्या तिथि है, पूर्णिमा तिथि है, इनका आपके जीवन के साथ संबंध, कनेक्शन, और खास तौर पे जानकारी मैं दूंगा कि इस दिन पैदा हुए लोगों के प्रति, जो लोग इस दिन पैदा हुए हैं वो होते कैसे हैं, खास तौर पर अमावस और पूर्णिमा की जानकारी। तो आइए शुरुआत करते हैं अब आज के विशेष jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। आषाढ़ माह शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि है आज सुबह छह बज के दस मिनट तक। इसके बाद चतुर्थी तिथि का उदय। चंद्रमा आज कर्क राशि में है सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट तक। इसके बाद चंद्रमा का सिंह राशि में प्रवेश। नक्षत्र 7:51 तक ही आश्लेषा है और उसके बाद मघा नक्षत्र लग जाएगा जो कि केतु का नक्षत्र होता है। योग रहेगा आज का सिद्धि। तदनुसार दिनांक 9 जुलाई दिन मंगलवार। राहुकाल दोपहर तीन से चार बजकर तीस मिनट तक, गुलिकाल दोपहर बारह से एक बजकर तीस मिनट तक। ये खास तौर पर दिल्ली आसपास के क्षेत्र का समय है, बाकी अन्य क्षेत्रों में कुछ हद तक आगे पीछे समय हो जाता है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जान लेते हैं पूरे दिन का हाल और बताएंगे आज अमावस्या और पूर्णिमा तिथि के बारे में स्पेशल जानकारी आप तक हम पहुंचाने वाले हैं कि इस दिन पैदा हुए लोग कैसे होते हैं। शुरुआत करते हैं आज की भविष्यवाणी।
मेष राशि, सिंह राशि का चंद्रमा सुबह सात इक्यावन पर प्रवेश, समय अनुकूल रहेगा। परिस्थिति आपके हिसाब से है, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। चीजें आप बहुत अच्छे से मैनेज करके लेकर आगे बढ़ेंगे। बहुत कुछ सकारात्मक ऊर्जा आपके साथ बनी हुई है। व्यापार थोड़ा परेशान करेगा। बिजनेस पर फोकस करने की आवश्यकता है, संभल कर चलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया और बेहतर करता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति थोड़ी बहुत नुकसान वाली है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति उतार चढ़ाव से युक्त, एक दूसरे के प्रति मानसिक विकृति पैदा करेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और लीवर की दिक्कत थोड़ी सी महसूस होगी। क्या उपाय करना है आज? अगर आपकी राशि मेष है तो उपाय के तौर पर किसी छोटे बच्चे को कुछ भी खाने के लिए आज अपने हाथों से दे दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। वृषभ राशि, आज का दिन आपके लिए कुछ अंतर्द्वंद का है, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। अंदर से परेशान हो सकते हैं आप। वृषभ राशि, व्यापार, पढ़ाई दोनों प्रभावित होगी, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। अचानक कुछ परेशानी बढ़ सकती है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा परिणाम देने के लिए है, कुछ बेहतर परिणाम देने के लिए। सरकारी क्षेत्र जैसा आपने सोचा है उसके हिसाब से आपको परिणाम मिलेगा। आज मेहनत का पूरा हल निकलेगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के लिए उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, थोड़ा समझदारी का परिचय दें और पति पत्नी एक दूसरे को समय दे करके, समझ रहे हैं, चौथे का चंद्रमा, समय देकर आगे बढ़े। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन की समस्या और आंख की दिक्कत हो सकती है।
प्रयोग क्या करना है? अपने कंठ पे हल्दी लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, चंद्रमा की स्थिति द्वितीय और तृतीय में आज विद्यमान, सूर्योदय द्वितीय में है और सात इक्यावन पे चंद्रमा तृतीय भाव में आ जाएगा। मेहनत बहुत करना पड़ेगा आज मिथुन राशि वालों को। आज थोड़ी परेशानी महसूस करेंगे, पढ़ाई में दिक्कत होगी, अच्छी स्थिति नहीं है, उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार आपके लिए नुकसान की स्थिति देता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर, सकारात्मक और उन्नतिदायक विषय पैदा करेगा। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को जो मिथुन राशि के हैं उनके लिए आज एक नई शुरुआत है। दाम्पत्य जीवन मामला थोड़ा हाथ से बाहर जाएगा, अचानक किसी परेशानी में आप आ सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? दही लगा लीजिए कंठ पर। शुभ रंग आपके लिए सफेद और भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, सूर्योदय आपकी ही राशि में आज है। सात इक्यावन पे चंद्रमा द्वितीय में प्रवेश करेंगे तो फर्स्ट हाफ थोड़ा संघर्ष वाला है, मन कम लगेगा पढ़ाई में, विचलित स्थिति रहेगी। ट्रांजैक्शन है ना आज चंद्रमा का, चंद्र संक्रांति है, कुछ परेशान महसूस करेंगे आज, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर अच्छे दे रहा है, बहुत सकारात्मक अवसर दे रहा है। सरकारी क्षेत्र आप पर ईश्वरीय कृपा देगा, गवर्नमेंट सेक्टर ईश्वरीय कृपा दे रहा है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति बहुत कुछ शुभ सोच के साथ आपको आगे लेके जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, हड्डी की दिक्कत हो सकती है। कर्क राशि, क्या उपाय करना चाहिए आज?
आज माँ दुर्गा को लाल पुष्प या सिंदूर चढ़ा दीजिए मंदिर में कहीं जाकर। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत चौवन। सिंह राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में सात इक्यावन में प्रवेश करके आपको बड़ा स्ट्रांग कर देंगे। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं। व्यापार थोड़ा टफ स्थिति में है, बिजनेस में दिक्कत हो सकती है, बिजनेस को लेकर सतर्क रहें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज अवसर अच्छे देगा, मतलब कुछ बड़ा और सकारात्मक कर रहा है। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन दूसरों के प्रति थोड़ा सोच को मजबूत करिए। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। सिंह राशि क्या उपाय करना है? एक चुटकी आटा और चीनी मिक्स करके किसी पौधे के नीचे डाल दें। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचपन। चर्चा कन्या राशि की। चंद्रमा द्वादश में रहेंगे आज पूरे दिन रात। विचार बड़े इधर उधर भागेंगे, ये भी कर लें, ऐसे कर लें, ये कर लें, इस तरह से विचार बनेंगे। पढ़ाई की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, शिक्षा में बहुत कुछ खोना जैसे रहेगा। व्यापार दिव्य स्थिति में रहेगा, बिजनेस बहुत तेजी से आगे लेकर जाएंगे आप। बिजनेस में भाव एकदम से बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नुकसान की स्थिति ला रहा है, लॉस हो सकता है, रिस्क मत लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र मेहनत का पूरा फल आपको मिलेगा आज, बॉस प्रसन्न रहेंगे, परिस्थितियां आपके अनुसार हैं, आपके लिए अनुकूल हैं। दाम्पत्य जीवन थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव दे रहा है, दाम्पत्य जीवन को लेकर के सतर्कता अनिवार्य है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? हल्दी लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। तुला राशि, एकादश के चंद्रमा का प्रभाव बहुत कुछ सकारात्मक करेगा। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं, मजबूती के साथ शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं आप, और ये आपके लिए बहुत कुछ एक अलग तरह का प्रभाव दिखाएगा, क्योंकि पंचम पर चंद्रमा की दृष्टि पड़ जाती है। तो पढ़ाई के लिए आज जैसा मैं देख पा रहा हूं, अगर आप विद्यार्थी जीवन में हैं और तुला राशि आपकी है तो आज सब कुछ आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा।
व्यापार थोड़ा बहुत परेशान कर रहा है, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। मानसिक द्वंद्व बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ नई शुरुआत, कुछ नया बेहतर शुरुआत होने की उम्मीद है। सरकारी क्षेत्र, तुला राशि, गवर्नमेंट सेक्टर, बहुत कुछ आपके लिए सहज हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ एक ऊंचाई, एक प्रभाव, एक दिव्यता दे रही है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, अद्भुत समय रहेगा। चंद्रमा भाग्य स्थान और दसम भाव दोनों में सुशोभित होंगे आज। पढ़ाई जैसा आपने सोचा होगा वैसा आज कर सकते हैं। व्यापार आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। बिजनेस की स्थिति डावाडोल होगी, बिजनेस में प्रभाव नकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और बेहतर परिस्थिति पैदा करेगा। सरकारी क्षेत्र को आप एक साध कर आगे लेकर जाने वाले व्यक्ति बनेंगे। दाम्पत्य जीवन आपके हिसाब से चीज़ें मैनेज हो जाएंगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कंडीशन कुछ इधर उधर आपको उलझाएगा, खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? गुलाब जल और गंगा जल मिलाकर शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत पचपन। धनु राशि, चंद्रमा की स्थिति सुबह सुबह ठीक हो जाएगी। मतलब हो सकता है आपकी आंख खुले, अगर आठ बजे तक सोने वालों में से हैं आप, तो आठ बजे उठेंगे तो भाग्य स्थान पे चंद्रमा आ चुका होगा। तो पिछले दो दिन से चला आ रहा जो विवाद था, टेंशन था, तनाव था, वो सब ठीक हो जाएगा। पढ़ाई बिल्कुल दिव्य है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है, शिक्षा बहुत अच्छी आप लेके चल रहे हैं। व्यापार परेशान करेगा, बिजनेस में परिस्थितियां आपको नुकसान देंगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर और नया आरंभ देगा। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति चिंताजनक है। दाम्पत्य जीवन उलझन दे रहा है, मैरिड लाइफ में समस्या बढ़ सकती है। धनुराशि, छोटी छोटी बात पर विवाद, स्वास्थ्य, जुकाम खांसी के साथ साथ पेट की समस्या बनी रहेगी। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज धनुराशि वाले हल्दी का तिलक लगा लें, शुभ रहेगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मकर राशि, सप्तम और अष्टम में चंद्रमा का प्रभाव आपके लिए थोड़ा बहुत परेशानी का कारण बन रहा है। पढ़ाई थम सकती है, शिक्षा में बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। व्यापार दिव्य है, बिजनेस में आप बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, आपके लिए अनुकूलता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए एक नई शुरुआत संभव है। जो आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो आप नई शुरुआत संभव है। सरकारी क्षेत्र को आप साधने में कामयाब हो जाएंगे, गवर्नमेंट सेक्टर सध जाएगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति बहुत सकारात्मक प्रभाव रहेगा, बहुत शुभ प्रभाव रहेगा। स्वास्थ्य कमर दर्द की शिकायत देगा। क्या उपाय करना है आज मकर वालों को? अपने कंठ पे कुमकुम का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत चौवन। कुंभ राशि, छठे से चंद्रमा सप्तम में प्रवेश कर रहे हैं सुबह सात इक्यावन पर। एक नई शुरुआत शिक्षा के क्षेत्र में आपके द्वारा आज संभव है। व्यापार परेशानी का कारण बन रहा है, बिजनेस में थोड़ी बहुत उठापटक रहेगी, रिस्क नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए एक अच्छी स्थिति देगा, प्राइवेट सेक्टर में सुधार होगा। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने के लिए आगे बढ़ें। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव ला रहा है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत और पेट की समस्या होगी। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पे घी से तिलक कर लीजिएगा, देशी घी। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। अंतिम राशि मीन। बहुत कुछ आज आपके हिसाब से चल रहा है। पढ़ाई बहुत दिव्य है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में सुधार अपने आप होगा। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र अद्भुत रहेगा, नई शुरुआत होगी। दाम्पत्य जीवन थोड़ा फंसेगा मामला, क्योंकि चंद्रमा छठे आ जाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना है?
आज मीन राशि वालों को भगवान शिव का ध्यान करके ओम नमः शिवाय 21 बार इसका जाप करना होगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत 50। अमावस और पूर्णिमा, इसी पर आज हम विषय लिए हैं। अमावस्या तिथि और पूर्णिमा तिथि कितना कुछ आपके लिए माइनस प्लस कर रही है आपके जीवन में, ये जानने का समय आ गया है, समझने का समय आ गया है। देखिए, चंद्र और सूर्य की युति बराबर अमावस, चंद्र और सूर्य आमने सामने समसप्तक माने पूर्णिमा। ध्यान दीजिएगा। अब ये स्थिति अगर आपकी कुंडली में विद्यमान होती है, बनती है अमावस की, तो यह जैसा कि नाम से ही आपको पता चल रहा है, यह अशुभ होता है, यह अच्छी स्थिति नहीं है। अगर आप अमावस्या को जन्म पाए हैं तो क्या-क्या आपके साथ हो सकता है, ध्यान दीजिएगा। नंबर एक, मानसिक रूप से आपको बहुत परेशान करता है। अमावस को जन्म जिसका होता है वो मेंटली बहुत ट्रबल में रहते हैं, मानसिक रूप से बहुत परेशानी में रहते हैं, और महिलाओं के लिए तो यह पथभ्रष्ट करने के लिए भी प्रेरित कर देता है। ठीक वहीं अगर आपका जन्म पूर्णिमा तिथि में हुआ है तो यह आपको मानसिक बल देता है। एक तरफ तो मन कमजोर हुआ तो दूसरी तरफ मन बलवान हुआ। अगर पूर्णिमा का है, आपका कॉम्प्लेक्शन, आपका कलर फेयर करता है, आपको संगीत और रचनात्मक चीज़ों के प्रति जागृत करके आपको उसमें करियर की संभावना तक बना देता है। मतलब आप संगीत में करियर बना लिए, आपने पेंटिंग आर्ट सीख लिया, आपने फैशन डिज़ाइनिंग कर लिया, आपने वेब डिज़ाइनिंग कर लिया, आपने ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग, मतलब रचनात्मक। चंद्रमा कला युक्त है, सोलह कला है चंद्रमा के पास, कल्पनाशीलता आपको लेखन में डाल देता है। तो पूर्णिमा का जन्म बहुत शुभ होता है, बस दो शर्त है। क्या? अमावस में जन्म हो तो रात में हो, और पूर्णिमा में अमावस में जन्म, माफ कीजिएगा, अमावस में जन्म हो तो दिन और पूर्णिमा में जन्म हो तो रात, तब जाके ये शुभ होगा।
अमावस की रात तो अशुभ होता है। तो रात और दिन का भी समय भी आकलन आप लोग जरूर करवाइएगा जब भी आप कुंडली दिखाएं, और इसी के बेसिस पे आपको प्राप्ति मिल जाती है। तो आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का सक्सेस की। एक दूर्वा लेकर सरसों के तेल में स्पर्श करें और तीन बार अपने सर से उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे डाल दें। जिसकी आज शादी की सालगिरह या बर्थ एनिवर्सरी है, क्या उपाय करें हम बताएंगे। पहले जान लेते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष, ताक्षर वृषभ या मिथुन, का अक्षर कर्क वा सिंह, पाक्षर कन्या, चा तुला, या अक्षर वृश्चिक, भा धनु, गा अक्षर मकर, फा कुंभ, ला अक्षर मीन, सा। ये शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रख लें। तो चलते चलते अब आइए जान लेते हैं आज का विशेष आयुष्मान भव। अगर आज दिनांक 9 जुलाई को आपका जन्म हुआ है तो तीन पीपल के पौधे कहीं अपने हाथ से लगा दीजिए, रुद्राभिषेक करवाइए और एक माला गायत्री मंत्र का जाप जरूर करिए। अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है 9 जुलाई को, तो आप किसी कन्या के विवाह में मदद जरूर कर दें, किसी पति पत्नी मिलकर तीन बरगद का पौधा लगा दीजिए, किसी सफाई कर्मचारी को आप जल का दान कर दीजिए। बस इतना करना है, जरूर फायदा होगा। आज के लिए इतना ही, अनुमति दीजिएगा। आज और कल दो दिन कलकत्ता है, इसके बाद राउरकेला और फिर रायपुर आ रहे हैं। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।